ओम स्री गनी सैनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक सुवागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन मार्च रविवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अ सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुभारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती हैं। दोस्तों साथी साथ भूमी, भवन, वाहन, आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं। वेग्यानिक दश्टिकोन और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजरुगों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा। आपके पक्ष में आ सकते हैं। अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एकागर चित रहें। आपको सपलता अवस्य ही प्राप्त होगी। दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण ले। दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता। यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की सिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा। उचित सिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है। अपनी पढ़ाय के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बन रहेगा। राज की ए मामलों के कारों में बहुती आपको सावधानी बरतनी कियाव सकता है। साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जाँच पड़तार कर ले। इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है। घर के बड़े बुजुर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी के आवश शकता है। अजनवी वे परिष्ट लोगों से वेवार में लेंदेन में साफधानी बरतने की आपको आवश शकता है। खर्चों पर भी आप नियन तर्ण रखें। इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा। साथि साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती हैं। किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई आप प्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है। इसलिए आपको धहरे और सैयम बना कर रखना अति आवशक है। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली है। दोस्तो जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है। अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है। माता पिता वे घर के बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा। जहां दोस्तो परिवार में आज सांती का वातावरन रहेगा। संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें। किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपको वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तो आज आस्मिक धनलाब के प्राबल योग बन रहे हैं। प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय पराप्त करेंगे। नए कारे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा। साथिसाथ कारेश्चितर में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदौड में व्यतीत होगा। दोस्तों साथी साथ आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत व्यपरिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही परतन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप का स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जैं दोस्तों आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफि उर्जावान महसूस करेंगे सातिसाँ अपने स्वास्त को और इच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इसनान आदिश निर्वत्र होने के बाद बढ़का एक पत्ता तोड़ें इसके बाद आप इस एक बढ़के पत्ते को साफ जल से या फिर गंगा जल से धोएं इसके बाद आप इस बढ़के पत्ते पर चंदन से अपनी मनो कामनाई लिखकर बहते हुए जल में भगवान शुर बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस